हेलो प्यारे बच्चों, नमस्कार सभी को, स्वागत है आप सभी का science and fun पर, जहां टीचर्स आपको दिल और दिमाग दोनों से पढ़ाते हैं। तो लास्ट ईयर मैंने बच्चों को बोला कि एक क्वेश्चन 100% आएगा और वो 100% आया। Pair of linear equation in two variables का एक स्पेशल क्वेश्चन होता है जिसको हमने नाम दे रखा है science and fun special method. और ऑफलाइन वाले बच्चे कमेंट सेक्शन <laughs> करके बता देना कि भैया आप कौन सा मेथड बोलते हो। वैसे science and fun special method इसका नाम क्यों रखा है, पहली बात तो क्वेश्चन बड़ा स्पेशल है, क्वेश्चन बड़ा इंपॉर्टेंट है, और इसके अंदर अगर हम डायरेक्ट एलिमिनेशन या सब्स्टिट्यूशन लगाते हैं तो काम बहुत बड़ा हो जाता है, विशाल हो जाता है। अब इस आने वाले 10 मिनट के अंदर, उससे भी पहले मैं आपको एक ऐसा क्वेश्चन बताऊंगा जो आपके पेपर में आने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, इधर ऑफ 1 मार्क, 2 मार्क, 3 मार्क और उससे भी ज्यादा। तो कहीं ना कहीं काफी इंपॉर्टेंट गेम है। पूरा लेक्चर, पूरा ये जो कॉन्सेप्ट है, ये जो क्वेश्चन है, ढंग से समझना, और आखिरी में आपके लिए एक होमवर्क भी है। टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, कॉन्सेप्ट पर आऊंगा। देखिए तो क्वेश्चन क्या है, science and fun special method. ये क्वेश्चन होता है A X plus B Y equals to C, C one और B X plus A Y, A Y equals to, equals to C two. अब इसमें खास बात क्या है, A and B are big numbers, बहुत बड़े नंबर्स होंगे ए और बी, छोटे नंबर नहीं होंगे। छोटे होंगे ना 2 4 5 6 8, तो आप एलिमिनेशन सब्स्टिट्यूशन लगा लेना, लेकिन यहां तो बात कर रहा हूं मैं बहुत बड़े नंबर्स की। ए और बी बहुत बड़े नंबर्स होंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट खास बात क्या है, एक्स का जो पड़ोसी है वो यहाँ वाई का है कोफिशिएंट, और वाई का पड़ोसी जो है यहाँ वो एक्स का है। ये इंपॉर्टेंट है, ये स्पेशल है। एक्स का पड़ोसी यहाँ वाई का बन जाएगा, वाई का पड़ोसी यहाँ पर एक्स का बन जाएगा। अगर ये संकेत आपको दिख गया तो समझ लेना यहाँ पर आपको लगाना है science and fun special method. भाई इसका और कोई नाम नहीं था तो हमें, हमने इसका नाम ये रख दिया। सा-, आपके स्कूलों में भी पढ़ाया जाएगा। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपकी सब, अ, ऑप्शनल एक्सरसाइज के अंदर एक पार्ट दिया हुआ है, मैं यहाँ पे 4-5 पार्ट लेकर आया हूँ। चलिए शुरू करते हैं, एक क्वेश्चन कराता हूँ। जैसे एक क्वेश्चन दिया प्यारे बच्चों, यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन है। पहली बात तो नंबर बहुत विशालकाय है, बड़े नंबर्स हैं, आप मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, सब्ट्रैक्शन में उलझे रह जाओगे अगर सब्स्टिट्यूशन या एलिमिनेशन लगाया। एक बारी मेरे कहने पर करके देख लो, क्योंकि, क्योंकि जब तक इस मेथड का आपको एहसास नहीं होगा कि इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, जब तक आप फंसोगे नहीं। तो भैया इसको हमने मान लिया फर्स्ट और इसको मान लिया सेकंड। खास बात देख रहे हो, एक्स का पड़ोसी यहाँ वाई के साथ है, यहाँ वाई आएगा, वाई का पड़ोसी यहाँ पर एक्स के साथ है, ठीक है जी। तो अब आपने करना क्या है, पहला स्टेप, स्टेप नंबर 1, दोनों इक्वेशन को ऐड कर लो, ऐड फर्स्ट एंड सेकंड, दोनों इक्वेशंस को आपने ऐड करना है। Two one seven x, one three one Y, nine one three, one three one x, two one seven Y, eight twenty seven, दोनों को प्लीज ऐड कर लो। ऐड करोगे कितना आया, ये आ गया हमारा एट, ये आ गया हमारा फोर और ये आ गया थ्री फोर्टी एट एक्स, ये भी आ गया थ्री फोर्टी एट वाई और ये आ गया ज़ीरो और यहाँ पर आ गया फोर और यहाँ पर आ गया हमारा seventeen, one seven four zero. Clear है जी। अब थ्री फोर्टी एट कॉमन ले लेंगे, थ्री फोर्टी एट कॉमन ले लेंगे, क्या बचा बेटा, एक्स प्लस वाई। अब ये इससे कटेगा ही कटेगा, ये छोटा हो जाएगा, पांच पर आ गया देखो, तो हमारी पहली नन्ही मुन्नी प्यारी क्यूट सी एक इक्वेशन आ जाएगी जिसको हम थर्ड नाम दे देंगे, वो है x plus y is equals to five. अब इन्हीं दो इक्वेशंस को स्टेप नंबर टू सब्ट्रैक्ट करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे फिर वही बेटा फर्स्ट एंड सेकंड को, फर्स्ट एंड सेकंड को सब्ट्रैक्ट कर दो, पहले ऐड किया अब subtract. Two one seven x, one three one y, nine one three, one three one x, two one seven y और यहाँ पर आ गया हमारा एट ट्वेंटी सेवन। अब इनको करना है आपको सब्ट्रैक्ट, तो साइन चेंज हो जाएंगे। सेवन में से वन गया बेटा सिक्स, इलेवन में से थ्री गया कितना आया बेटा एट, तो एट्टी सिक्स आ गया। Eighty six x minus eighty six y और यहाँ पर भी कितना बच रहा है बेटा minus eighty six, sorry positive eighty six. ठीक है जी, डन है। अब आपको जब क्वेश्चन प्लस करने के बाद भी एक ऐसी इक्वेशन मिलेगी जो बहुत छोटी होगी, बहुत क्यूट सी होगी, यानी ये कैंसिल जरूर हो रहा होगा। ठीक है, ये कैंसिल जरूर हो रहा होगा। तो यहां पर जैसे 86 कॉमन लिया, x minus y is equals to आया 86, तो x minus y की वैल्यू आ गई प्यारे बच्चों वन, ये आ गई हमारी फोर्थ इक्वेशन। अब do whatever you want to do but do not trouble your mother, मतलब ये दोनों इक्वेशन आपके मन मुताबिक आ चुकी है, आप कुछ भी कर सकते हो। अब एलिमिनेशन लगाओ, सब्स्टिट्यूशन लगाओ। एक्चुअल में science and fun method कोई मेथड नहीं है, जैसे एलिमिनेशन और सब्स्टिट्यूशन था, कोई मेथड नहीं है, ये बस खराब, भद्दी, बड़ी, भयंकर इक्वेशंस को छोटी, क्यूट, प्यारी, जस्ट लाइक बारबी के जैसे वो क्या कर देता है बेटा, कन्वर्ट कर देता है। ठीक है जी। अब थर्ड और फोर्थ आ गया, आपने कुछ नहीं करना, इन दोनों को एलिमिनेशन या सब्स्टिट्यूशन जो अच्छा लगे, मैं, मुझे एलिमिनेशन अच्छा लगता है इसलिए मैं ऐड कर लेता हूं थर्ड एंड फोर्थ। आप सब्स्टिट्यूशन भी लगा सकते हैं। X plus y is equals to five, x minus y is equals to one, cut गया, two x is equals to six, x की वैल्यू थ्री, यहां डालेंगे three, three plus y is equals to five, तो वाई की वैल्यू प्यारे बच्चों आ गई टू।
ठीक है जी। Step number one add, step number two subtract, फिर दो एक इक्वेशन मिलेंगी क्यूट, और फिर आप उनको सॉल्व कर लेंगे। और देखते हैं ना एक क्वेश्चन, जैसे यहाँ देखो, यह आया 99x, यहाँ पे y के साथ आ गया, यहाँ y के साथ है, यहाँ पर x के साथ आ गया, नंबर विशाल का है। ठीक है जी, यह आया फर्स्ट और यह आया प्यारे बच्चों सेकंड, तो दोनों को करेंगे हम add, add first and second, दोनों को ऐड कर लो भैया, क्या आया 200x plus 200y plus 1000, तो x plus Y की वैल्यू कितनी आ गई, यहाँ पर भी 5 ही आई प्यारे बच्चों, ये आ गया थर्ड। ठीक है जी, अब हमें क्या कर लेना है, सब्ट्रैक्ट कर लेना है, किसको, फर्स्ट एंड सेकंड को ही सब्ट्रैक्ट करूंगा, माइनस टू एक्स आया प्लस टू वाई आया, और यहां पर भी क्या आया बेटा, माइनस टू, तो माइनस टू कॉमन ले लेंगे, x minus y is equals to minus two cut जाएगा, x minus y is equals to one आ जाएगा, यह आ गई फोर्थ इक्वेशन। अब आप उन दोनों इक्वेशन को जैसे मर्जी सॉल्व कर सकते हो, भूलना नहीं है। Very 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 important, last year अभी जो पेपर हुआ बोर्ड का उसके अंदर आया है, जाके चेक कर सकते हो, स्टैंडर्ड बेसिक दोनों में आया है। क्या समझे? एक ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क में, आपको कमेंट करके बताना है आंसर क्या आया, कमेंट बिलो कि आंसर क्या आया आपका, समझ में आया? तो I hope in 7-8 minute के अंदर आपने एक इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीख लिया होगा कि जब भी आएगा आपको उलझने की जरूरत नहीं पड़ेगी, टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा, सीधा ऐड करो सब्ट्रैक्ट करो, दो इक्वेशन आएंगी प्यारी सी, उनको सॉल्व कर लो, काम हो गया। ऐसी अगले कॉन्सेप्ट में एक छोटे कॉन्सेप्ट में मिलूंगा, तब तक के लिए bye bye, take care and have a nice day.